Quick I A S, compose your dream.
Hello दोस्तों, Quickias आपका स्वागत है। ये क्लास एट NCERT का सेकंड पार्ट है जिसमें संसाधन और विकास के बारे में बताया गया है। इस सेकंड पार्ट में मैंने जो है खनिज संसाधनों के बारे में और जो है भारत की कृषि व्यवस्था और विश्व की कृषि के बारे में मैंने बताया है। इसका तीसरा पार्ट भी आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा। आप लोग वीडियो को अंत तक देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है, इसको अच्छे से कीजिएगा। किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है तो कमेंट करके आप पूछ लीजिएगा, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे सारे सब्जेक्ट की NCERT की वीडियो आपको लगातार मिलती रहे और आप जो है आपकी तैयारी अच्छी हो जाए और आपका बेसिक बहुत मजबूत हो जाए। शुरू करते हैं हम सीधे लेसन की ओर। ये क्लास एट NCERT का तीसरा चैप्टर है, खनिज और शक्ति संसाधन। शक्ति मतलब ऊर्जा, जो ऊर्जा मिलती है और वैसे कौन कौन से संसाधन है जिससे ऊर्जा प्राप्त की जा सकती है, शक्ति प्राप्त की जा सकती है, इसको पढ़ना है। और ये चैप्टर बहुत ही महत्वपूर्ण है, यहाँ से क्वेश्चन हमेशा आते ही हैं। ठीक है, यहाँ पर एक दो बच्चों की कहानी दी गई है, इसको पहले समझ लेना। किरी नाम की एक लड़की है, सुकांत से मिलने धनबाद के निकट उसके पैतृक स्थान पर जा रही थी। किरी विशाल काले क्षेत्र को देख करके आश्चर्यचकित हुई। सुकांत, यह स्थान कितना काला और धूल भरा क्यों है? तो उसने कहा, यह कोयला खदान के निकट होने के कारण है। तो धनबाद के आसपास जो क्षेत्र होता है, जहाँ पे कोयला क्षेत्र होता है, वहाँ पे पूरी मिट्टी काली दिखाई देती है। ठीक है, वहाँ प्रदूषण भी ज़्यादा होता है। क्या आप वहाँ ट्रकों को देख रही हो? ये सभी खनिज कोयले को ले जा रहे हैं, सुकांत ने उत्तर दिया उस लड़की को। अब सवाल खड़ा होता है, खनिज क्या है? तो किरी पूछती है, तो सुकांत कहता है, क्या आपने कभी नान बाई को बिस्कुट बनाते हुए देखा है? उसमें आटा, दूध, चीनी, कभी कभी अंडे को भी मिलाया जाता है। जब आप पके हुए बिस्कुट खाते हैं तो क्या आप इनके अवयव को पृथक रूप में देख सकते हैं? मतलब एक बिस्कुट भी बनाने के लिए जो संसाधन होता है वो उसी की बात वो कर रहे थे। ये एक भूमिका बनाई गई है किसी चैप्टर को समझाने के लिए, क्योंकि ये ये NCERT बच्चों के लिए लिखी गई है, तो उनको ऐसे ही भूमिका बना करके समझाने का प्रयास किताबों में किया जाता है। ठीक है, फिर आगे लिखा है, जिस प्रकार बिस्किट में मिली हुई कई वस्तुओं को आप नहीं देख सकते हैं, उसी प्रकार इस पृथ्वी पर चट्टानों में कई पदार्थ मिले होते हैं जो खनिज कहलाते हैं। ये खनिज पृथ्वी की चट्टान प्रॉपर्टी पर सभी जगह फैले हुए हैं। प्राकृतिक रूप से प्राप्त होने वाला पदार्थ जिसका निश्चित रासायनिक संगठन हो वह एक खनिज होता है। कितना इंपॉर्टेंट यहाँ परिभाषा दी गई है कि खनिज की परिभाषा क्या है। ठीक है, खनिज सभी स्थानों पर समान रूप से वितरित नहीं है। याद रखना, हमारी पृथ्वी पर खनिज हर जगह नहीं पाए जाते हैं, लेकिन कुछ स्थानों पर विशेष रूप से पाए जाते हैं, जैसे वो पठारी क्षेत्र होते हैं। ठीक है, वह किसी विशेष क्षेत्र में या शैल समूह में संकेंद्रित होते हैं। कुछ खनिज ऐसे क्षेत्रों में पाए जाते हैं जो आसानी से अभिगम्य नहीं है, जैसे आर्कटिक महासागर, शास्त्र और अंटार्कटिका। यहाँ पर खनिज बिल्कुल नहीं पाया जाता है, तो कहीं पर खनिज बहुत ज़्यादा पाया जाता है, तो उनकी अपनी एक विशेषता होती है। ठीक है, लिखा हुआ है कि खनिज विभिन्न प्रकार के भू वैज्ञानिक परिवेश में अलग अलग दशाओं में निर्मित होते हैं। वे बिना किसी मानवीय हस्तक्षेप के प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा निर्मित होते हैं। मतलब इसमें जब वो जो कहीं भी अगर खनिज पाया जाता है तो उसमें मानव का हस्तक्षेप नहीं होता है, वो प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा निर्मित होते हैं। वह अपने भौतिक गुणों जैसे रंग, घनत्व, कठोरता और रासायनिक गुणों और विलेयता के आधार पर पहचाने जा सकते हैं। तो खनिजों को हम कैसे पहचानते हैं? तो खनिजों को हम उनके गुण के आधार पर, रंग के आधार पर, घनत्व के आधार पर, कठोरता के आधार पर, रासायनिक गुणों के आधार पर, विलेयता के आधार पर हम खनिजों को पहचानते हैं और सबको अलग अलग हम जो है वर्गीकृत कर लेते हैं। क्या आप जानते हैं आपके भोजन में नमक और आपकी पेंसिल में ग्रेफाइट भी एक खनिज है? तो खनिज से हमारा संबंध हमेशा रहा है और खनिजों के द्वारा ही हम विकास करते जा रहे हैं, चाहे वो ऊर्जा शक्ति हो और चाहे जो भी खनिज हो। तो खाने का नमक भी एक खनिज है और पेंसिल में जो ग्रेफाइट होता है, नोक जो होती है, वो भी एक खनिज ही है। ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, तो कितना ये भूमिका के माध्यम से कितने अच्छे से इसको समझाया गया है। ठीक है, क्योंकि बच्चों को समझाने के लिए है तो आपको ऐसी भूमिका बना करके बताना पड़ता है। अब आगे बढ़ते हैं, खनिजों के प्रकार। खनिज कितने प्रकार के होते हैं? तो पृथ्वी पर तीन हजार से अधिक विभिन्न खनिज हैं। संरचना के आधार पर खनिजों को मुख्यतः धात्विक और अधात्विक खनिजों में वर्गीकृत किया जाता है। आप देख सकते हैं कि खनिज दो प्रकार के होते हैं, धात्विक और अधात्विक, जिसमें लोहा और अलोहा दोनों धात्विक खनिज होते हैं। इनको विस्तार से और आगे हम देखेंगे। यहाँ लिखा है, क्या आप जानते हैं कि शैल खनिज अवयव के अनिश्चित संगठन वाले एक या एक से अधिक खनिजों का एक समूह होता है। शैल जिनमें खनिजों का खनन किया जाता है उन्हें हम अयस्क कहते हैं। तो याद रखना, जब चट्टानों से कोई खनिज निकाला जाता है, जो कच्चा खनिज होता है उसको हम अयस्क कहते हैं, याद रखना। यद्यपि अट्ठाईस सौ से अधिक खनिजों की पहचान की गई है, जिनमें से केवल लगभग सौ अयस्क खनिज समझे जाते हैं। ठीक है, अब खनिज दो प्रकार के हो गए, हमें पता चल गया। अब पूछा जा रहा है कि धात्विक खनिज कौन कौन से होते हैं, तो लिख रहा है कि खनिजों में धातु कच्चे रूप में होती है। धातुएं कठोर पदार्थ होते हैं जो ऊष्मा और विद्युत को सुचालित करती हैं। ये परिभाषा दी गई है खनिज, धात्विक खनिज की।
और जिनमें द्रुति या चमक की विशेषता होती है, तो याद रखना उन्हीं को हम क्या कहते हैं, खनिज कहते हैं। अब धात्विक खनिज कौन कौन से होते हैं, तो लिखा है लोहा, लौह अयस्क, बॉक्साइट, मैग्नीज अयस्क, इनके कुछ उदाहरण हैं। इन्हें हम क्या कहेंगे, धात्विक खनिज कहेंगे। धात्विक खनिज लौह अथवा आलोह हो सकते हैं। तो लौह खनिजों जैसे लौह अयस्क, मैग्नीज, क्रोमाइट में लोहा होता है और अलोह खनिज में लोहा नहीं होता है, किंतु कुछ अन्य धातुएं जैसे सोना, चांदी, तांबा, सीसा हो सकता है। तो याद रखना जो सोना, चांदी, तांबा और सीसा होता है उसे हम अलोह खनिज कहते हैं, जो ये वाला प्रकार है जो यहाँ पे दिया गया है। और लौह खनिज कौन कौन से होते हैं, तो उसमें हम जिनमें लोहा पाया जाता है तो वो आपका कौन सा है, लौह अयस्क, बॉक्साइट और मैंगनीज। अब आप समझ सकते हैं कि जो धात्विक खनिज होता है वो दो प्रकार का होता है, जिसमें लोहा पाया जाता है, जिसमें लोहा नहीं पाया जाता है। तो जिसमें लोहा नहीं पाया जाता उसमें कौन कौन सा है, सोना, चांदी, तांबा और सीसा। अब इतने में ही इतनी इंपॉर्टेंट बात यहाँ बताई गई है और यही है बेसिक चीज। जब हम बेसिक हमारा ये मजबूत रहता है तभी हमें आगे की पढ़ाई करने में और क्वेश्चन को हल करने में मजा आता है, नहीं तो हमें लगता है कि बेसिक हमें पता नहीं है। ठीक है, यहाँ दिया है आधात्विक खनिज कौन होते हैं, तो आधात्विक खनिजों में धातुएं नहीं होती हैं। चूना पत्थर, अभ्रक और जिप्सम इन खनिजों के उदाहरण हैं। तो आधात्विक खनिज के उदाहरण कौन कौन से हो गए, चूना पत्थर, अभ्रक और जिप्सम हो गए। इसके बाद क्या कह रहा है कि खनिज ईंधन जैसे कोयला और पेट्रोलियम भी आधात्विक खनिज हैं। तो चूना पत्थर, अभ्रक और जिप्सम के साथ साथ कोयला और पेट्रोलियम भी आधात्विक खनिज होते हैं, जिसमें लोहे की मात्रा नहीं पाई जाती है, इनमें चमक नहीं होती है। खनिजों को खनन, अवेधन या आखनन द्वारा निष्कासित किया जाता है, मतलब खनिजों को निकालने की अलग अलग प्रक्रियाएं होती हैं। ठीक है, यहाँ पे दिया है कि खनिजों का निष्कर्षण कैसे होता है, अर्थात खनिज कैसे निकाले जाते हैं। तो एक होता है खनन के द्वारा विविध खनन, एक होता है कूपकी खनन, एक होता है प्रभेदन, एक होता है जो है आखनन। अब इन सब के बारे में यहाँ बताया गया है कि कौन सा खनिज किस विधि से निकाला जाता है और इसी को एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा। ठीक है, यहाँ आगे दिया है कि पृथ्वी की सतह के अंदर दबी शैलों से खनिजों को बाहर निकालने की प्रक्रिया खनन कहलाती है। खनिज जो कम गहराई में स्थित होते हैं वे पृष्ठीय स्तर को हटाकर निकाले जाते हैं, उन्हें हम विविध खनन कहते हैं, मतलब कि कम गहराई में जो पाए जाते हैं। गहन बेधन जिन्हें कूपक कहते हैं, अधिक गहराई में स्थित खनिज निक्षेपों तक पहुंचने के लिए बनाए जाते हैं। जब गहराई में खनन कोई किया जाता है तो उसे कहा जाता है, इसे कूपकी खनन कहते हैं। जैसे पेट्रोलियम, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस की खोज ऐसे ही की जाती है। ठीक है, गड्ढे खोद करके।
लिखा है प्राकृतिक गैस धरातल के बहुत नीचे पाए जाते हैं, उन्हें बाहर निकालने के लिए गहन कूपन की खुदाई की जाती है। इन्हें इसे क्या कहते हैं? इसे हम प्रभेदन कहते हैं। सतह के निकट स्थित खनिजों को जिस प्रक्रिया द्वारा आसानी से खोद कर निकाला जाता है उसे हम आखनन कहते हैं। ठीक है, तो खनिजों को निकालने की विधि भी आपको एनसीईआरटी में बताई गई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्या आप जानते हैं क्या आप जानते हैं आप शैल को देखकर बता सकते हैं कि इसमें तांबा है, क्योंकि तब शैल का रंग नीला प्रतीत होता है। तो किसी भी खनिज को पहचानने के लिए उसके रंग की भी आवश्यकता होती है। यहाँ लिखा है खनिजों का वितरण। तो खनिजों का वितरण मतलब होता है खनिज कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। तो खनिज तीन प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं, आग्नेय चट्टान, अवसादी चट्टान और कायांतरित चट्टान। और तीनों ही खनिजों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हमेशा क्वेश्चन यहाँ से आए हुए हैं। अब आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है कि खनिज विभिन्न प्रकार की शैलों में पाए जाते हैं। शैल मतलब होता है चट्टानों में पाए जाते हैं। कुछ आग्नेय शैलों में पाए जाते हैं, कुछ कायांतरित शैलों में, जबकि अन्य अवसादी शैलों में पाए जाते हैं। आपसे क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है कि कौन कौन से खनिज किस चट्टान में पाए जाते हैं, और यहाँ से क्वेश्चन आता है तो गलत होने का चांस ज़्यादा होता है। लिखा हुआ है यहाँ पे कि धात्विक खनिज आग्नेय और कायांतरित शैल समूहों जिनमें विशाल पठारों का निर्माण होता है में पाए जाते हैं। दो बात यहाँ समझना है। पहला, जो खनिज पाए जाते हैं वो ज़्यादा करना पठारों में ज़्यादा पाए जाते हैं, और दूसरा धात्विक खनिज कहाँ पाए जाते हैं तो वो आग्नेय और कायांतरित चट्टानों में ज़्यादा पाए जाते हैं। उत्तरी स्वीडन में लौह अयस्क जो है, इसके अलावा कनाडा के ओंटेरियो में तांबा और निकल के निक्षेप, दक्षिण अफ्रीका में लोहा, निकल, क्रोमाइट और प्लेटिनियम आग्नेय और कायांतरित शैलों में पाए जाते हैं। इसके अलावा मैदानों और नवीन वलित पर्वतों के अवसादी शैल समूहों में अधात्विक खनिज जैसे चूना पत्थर पाए जाते हैं। तो याद रखना, मैदानों में और वलित पर्वतों में क्या पाए जाते हैं तो अधात्विक खनिज पाए जाते हैं। और धात्विक खनिज कहाँ पाए जाते हैं? पठारों में पाए जाते हैं। अब इतनी छोटी छोटी बातों को यहाँ बताया गया है, यही हमारे बेसिक को मजबूत करते हैं। इसीलिए एनसीईआरटी कभी भी जब सिविल सर्विस की तैयारी की जाती है तो पहले एनसीईआरटी को ही बताया जाता है पढ़ने के लिए। यहाँ लिखा हुआ है कि फ्रांस के काकेसस प्रदेश के चूना पत्थर निक्षेप, जॉर्जिया और यूक्रेन के मैंगनीज निक्षेप और अल्जीरिया के फास्फेट शास्त्र इसके कुछ उदाहरण हैं। खनिज ईंधन जैसे कोयला और पेट्रोलियम भी अवसादी शैल में स्तर में पाए जाते हैं। तो पेट्रोलियम और कोयला कहाँ पाए जाते हैं? ये अवसादी शैल में पाए जाते हैं, ये भी आपको याद रखना है। यहाँ पर एक मैप दिया गया है, इस मैप पे कौन कौन से खनिज कहाँ कहाँ पाए गए हैं ये उसी का एक वितरण यहाँ पर विश्व में दिखाया गया है। लोहा, ये सोना, ये लोहा कहाँ कहाँ पाया जाता है, तांबा कहाँ और बॉक्साइट कहाँ पाया जाता है, इसी का यहाँ वितरण बताया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, लिख रहा है एशिया। अब हम पहले एशिया की बात करें कि अलग अलग महाद्वीप पे कौन कौन से खनिज कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। तो यहाँ लिखा हुआ है पहले एशिया की बात करें तो एशिया में चीन और भारत के पास विशाल लौह अयस्क निक्षेप हैं। तो इस एशिया महाद्वीप पे सबसे अधिक लोहा भारत और चीन में पाया जाता है। यह महाद्वीप विश्व का आधे से अधिक टीन उत्पादन करता है। चीन, मलेशिया, इंडोनेशिया विश्व के अग्रणी टीन उत्पादकों में से एक है। तो यहाँ पे टीन उत्पादन कहाँ ज़्यादा होता है? तो चीन, मलेशिया और इंडोनेशिया में। चीन सीसा और जो है एंटीमनी और टंगस्टन के उत्पादन में भी सबसे आगे है, ठीक है। और एशिया में मैंगनीज, बॉक्साइट, निकेल, जस्ता और तांबा के निक्षेप भी पाए जाते हैं। तो खनिज के क्षेत्र में अगर देखा जाए तो एशिया में चीन और भारत के साथ साथ मलेशिया, इंडोनेशिया ये खनिज के मामले में काफ़ी समृद्ध हैं, धनी देश हैं, ठीक है, जिसमें चीन सबसे आगे है। यहाँ लिखा है यूरोप की बात कर लें तो यूरोप विश्व में लौह अयस्क का अग्रणी उत्पादक है। यूरोप में लोहा बहुत ज़्यादा पाया जाता है और सबसे ज़्यादा चार देशों में पाया जाता है, रूस में, यूक्रेन में, स्वीडन में और फ्रांस। लौह अयस्क के विशाल निक्षेप वहाँ पाए जाते हैं। तांबा, सीसा, जस्ता, मैंगनीज और निकल खनिजों के निक्षेप पूर्वी यूरोप और यूरोपीय रूस में भी पाए जाते हैं, ठीक है। क्या आप जानते हैं स्विट्जरलैंड में कोई ज्ञात खनिज नहीं पाया जाता? तो आपसे पूछा जाएगा कि ऐसा कौन सा देश है जिसमें खनिज नहीं पाया जाता है, तो वह है आपका स्विट्जरलैंड है। ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उत्तरी अमेरिका की बात करें तो उत्तरी अमेरिका ये है आपका उत्तरी अमेरिका। तो उत्तरी अमेरिका में खनिज निक्षेप तीन क्षेत्रों में अवस्थित हैं। ग्रेट लेक के उत्तर में कनाडियन शील्ड में, तो ग्रेट लेक कहाँ है? ये ग्रेट लेक है, झील है, और यह कनाडियन शील्ड है, यहाँ पर ज़्यादा खनिज पाया जाता है। अपलेशियन पर्वत में, यह अपलेशियन पर्वत का क्षेत्र है, यहाँ ज़्यादा खनिज पाया जाता है। और पश्चिम के पर्वतीय श्रृंखलाओं में, ये पश्चिम के पर्वतीय श्रृंखलाओं में यहाँ ज़्यादा खनिज पाया जाता है। तो उत्तरी अमेरिका के तीन क्षेत्र में खनिज पाया जाता है। पहला है उत्तर में कनाडियन शील्ड, तो कनाडियन शील्ड का क्षेत्र ये है, अपलेशियन प्रदेश ये है, और पश्चिम के श्रृंखलाएं पर्वत की ये हैं, रॉकी और कोलोराडो। तो इन तीनों क्षेत्रों में उत्तरी अमेरिका में खनिज पाया जाता है। लौह अयस्क, निकल, सोना, यूरेनियम और तांबा का खनन कनाडियन शील्ड में ज़्यादा होता है और सबसे अधिक कनाडा में यूरेनियम का उत्पादन भी होता है उत्तरी अमेरिका में, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि कनाडियन शील्ड प्रदेश में कोयले का और अपलेशियन प्रदेश में होता है। तो कोयले का उत्पादन कहाँ होता है? अपलेशियन प्रदेश में होता है। जबकि पश्चिमी कार्डिलेरा में तांबा, सीसा, जस्ता, सोना और चांदी के विशाल निक्षेप भय। अब इसी के साथ साथ हमें दो चीज मालूम चला, ये भी मालूम चलेगा, हम मैप के थ्रू जब इसको पढ़ते हैं तो हमें ये भी मालूम चलेगा कि कौन सा क्षेत्र है कहाँ पर, और जब तक हमें क्षेत्र नहीं पता होगा तो हम क्वेश्चन को आसानी से हल नहीं कर पाएंगे, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब बात कर देते हैं दक्षिण अमेरिका की। तो दक्षिण अमेरिका में ब्राजील विश्व में उच्च कोटि के लौह अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक होता है। उत्पादक है कौन? दक्षिण अमेरिका में ब्राजील है। इसके अलावा चिली और पेरू तांबे के अग्रणी उत्पादक हैं। मतलब सबसे अधिक तांबे का उत्पादन कहाँ होता है? चिली में और पेरू में होता है। ब्राजील और बोलीविया विश्व में टीन के सबसे बड़े उत्पादकों में से एक हैं, ब्राजील और बोलीविया। अब इन देशों का आप यहाँ देख सकते हैं, सारे देश आपको यहाँ दिख रहे हैं, किस देश में क्या ज़्यादा पाया जाता है आप इनको आसानी से समझ सकते हैं। दक्षिण अमेरिका के पास सोना, चांदी, जस्ता, क्रोमियम, मैग्नीज, बॉक्साइट, अभ्रक, प्लेटिनम, एम्बेस्टस और हीरा के विशाल निक्षेप भी हैं। खनिज तेल वेनेजुएला, अर्जेंटीना और चिली, पेरू और कोलंबिया में पाया जाता है। लेकिन सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम का भंडार कहाँ पाया जाता है? तो वो आपका वेनेजुएला में पाया जाता है। दुनिया में नंबर एक पेट्रोलियम का भंडार वेनेजुएला में है। ठीक है, अब आप समझ सकते हैं। यहाँ लिखा है, क्या आप जानते हैं हरा हीरा एक दुर्लभतम हीरा है। विश्व की प्राचीनतम शैल पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में है। वह तीन चार सौ तीस करोड़ वर्ष पूर्व बने हैं, पृथ्वी के निर्माण के मात्र तीस करोड़ वर्ष पश्चात ही। ठीक है, अब बात कर लेते हैं अफ्रीका महाद्वीप की। तो अफ्रीका महाद्वीप पे कौन कौन से खनिज पाए जाते हैं? तो अफ्रीका का आप पहले मैप देख सकते हैं कि अफ्रीका में पठार ज़्यादा है तो वहाँ खनिज ज़्यादा पाए जाते हैं। जैसे अफ्रीका खनिज संसाधनों में धनी है। सबसे ज़्यादा धनी कौन है? अफ्रीका है, क्योंकि यहाँ पठार ज़्यादा है। यहाँ हीरा, सोना और प्लेटिनियम सबसे ज़्यादा पाया जाता है, याद रखना। इसीलिए उन देशों में गृह युद्ध ज़्यादा होता है क्योंकि यहाँ पर सोना और हीरा ज़्यादा पाया जाता है। ठीक है, तो ये विश्व का सबसे बड़ा उत्पादक है। दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और जायरे विश्व के सोने के सबसे बड़े एक बड़े भाग उत्पादित करते हैं। तांबा, लौह अयस्क, क्रोमियम, यूरेनियम, कोबाल्ट, बॉक्साइट दक्षिण अफ्रीका में पाए जाने वाले अन्य खनिज हैं। तेल कहाँ पाया जाता है? तो तेल आप देख सकते हैं नाइजीरिया में, लीबिया में और अंगोला में तेल का उत्पादन ज़्यादा होता है और नाइजीरिया अफ्रीका में सबसे तेल का उत्पादन करता भी है। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में याद रखना विश्व में बॉक्साइट सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? ऑस्ट्रेलिया है। यहाँ सोना, हीरा, लौह अयस्क, टीन और निकल का अग्रणी उत्पादक है ऑस्ट्रेलिया। यहाँ तांबा, सीसा, जस्ता और मैंगनीज में भी संपन्न है। पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के कालगुडी कालगुर्ली और गुलबांडी क्षेत्र में सोने का सबसे बड़ा निक्षेप है। अब आपसे पूछा जाएगा कि जो है काल गुरली और गुलबार्डी क्षेत्र किसके लिए फेमस है? तो सोने के लिए फेमस है। और यह है कहाँ पर? यह ऑस्ट्रेलिया में है। इसको आपको याद रखना पड़ेगा, यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। और क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया भी है। इन दोनों खानों के बारे में बार बार पूछा गया है। यह पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, ठीक है, सोने की खान है यहाँ पे। अंटार्कटिका की बात करें तो अंटार्कटिका में विभिन्न खनिज निक्षेपों पूर्वानुमान से कुछ संभवतः विशाल के लिए अंटार्कटिका का भूगर्भिक पर्याप्त रूप से सुप्रसिद्ध है। ट्रांस अंटार्कटिका पर्वत में कोयला और पूर्वी अंटार्कटिका के प्रिंस चार्ल्स पर्वत के निकट लोहे के महत्वपूर्ण मात्रा में निक्षेपों का पूर्वानुमान लगाया गया। इसका मतलब यह है कि अंटार्कटिका क्षेत्र में उत्पादन नहीं हो रहा है, यहाँ पर अनुमान अभी लगाया गया है, ये याद रखना है। लौह अयस्क, सोना, चांदी और तेल भी वाणिज्यिक मात्रा में यहाँ उपलब्ध हैं, लेकिन अभी यह पूर्वानुमान ही लगा हुआ है। खनिजों का उपयोग क्या होता है? तो खनिजों का उपयोग हम कैसे करते हैं? अलग अलग तरीकों से करते हैं। जैसे अगर हम बात करें तो खनिजों का उपयोग कई उद्योगों में होता है। रत्नों के लिए प्रयोग किए जाने वाले खनिज प्राय कठोर होते हैं, उन्हें आभूषण बनाने के लिए विभिन्न शैलों में जड़ा जाता है। तांबा एक अन्य धातु है जिसका उपयोग सिक्के से लेकर के पाइप तक प्रत्येक वस्तु में किया जाता है। कंप्यूटर उद्योग में प्रयुक्त होने वाला सिलिकॉन क्वार्टर्स के प्राप्त किया जाता है। एल्यूमिनियम से क्या बनता है? तो एल्यूमिनियम जिससे जो है क्या बनता है, उसके अयस्क से बॉक्साइट प्राप्त किया जाता है। तो याद रखना, बॉक्साइट से ही एल्यूमिनियम बनता है और इसका उपयोग ऑटोमोबाइल और हवाई जहाज, बोतल बंद उद्योग, भवन निर्माण और रसोई के बर्तन बनाने में किया जाता है। तो एल्यूमिनियम हल्का होता है, तो जो बड़ी बड़ी गाड़ियों के बॉडी बनते हैं, एरोप्लेन बनते हैं, वो सब एल्यूमिनियम के ही बनाए जाते हैं। और कितनी इंपॉर्टेंट बात यहाँ दी गई है और यही सब क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है कई बार, लेकिन लोगों का यहाँ गलत हो जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं खनिजों का संरक्षण कैसे किया जाए। तो खनिजों का संरक्षण तीन तरीके से किया जाता है। पुनः प्रयोग किया जाए, कम उपयोग किया जाए और पुनः चक्रण किया जाए, उन्हें रिसाइकिल किया जाए, तो खनिजों का संरक्षण आसानी से किया जा सकता है। यहाँ लिखा है खनिज अनवीकरणीय संसाधन है, मतलब कि खनिज को दोबारा प्राप्त नहीं किया जा सकता है। खनिजों का निर्माण और संचयन में हजारों वर्ष लगते हैं। एक खनिज बनने में हजारों वर्ष लग जाते हैं। मानवीय उपभोग की दर की तुलना में निर्माण की दर बहुत धीमी है। खनन की प्रक्रिया में बर्बादी को जो है हटाना आवश्यक है और धातुओं का पुनर्चक्रण एक अन्य तरीका है जिससे खनिज संसाधनों को संरक्षित किया जा सकता है। इनका कहने का मतलब यह है कि खनिज को संरक्षण करने के लिए पुनः प्रयोग किया जाए, बार बार कम उपयोग किया जाए और पुनर्चक्रण किया जाए, तो इससे हम खनिजों का संरक्षण आसानी से कर सकते हैं, ठीक है।
अब हम बात करते हैं शक्ति संसाधन। शक्ति संसाधन क्या होता है इसको देख लेते हैं। तो एक भूमिका यहाँ पे बनाई गई है, भूमिका, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। तो ये बताया गया है कि जो है लाइट के बारे में, लाइट के उपयोग के बारे में, तो इसको आप लोग अपने एनसीईआरटी में एक बार देख लेना, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है कि शक्ति अथवा ऊर्जा हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। आप अपने घर में बैठ के इस समय जो पढ़ाई कर रहे हैं तो मोबाइल रिचार्ज किया होगा, मतलब चार्ज किया होगा, लैपटॉप चार्ज किया होगा, बैठ के लाइट में पढ़ रहे हैं, तो जो लाइट आपके घर तक पहुंच रही है वो कैसे उत्पन्न हुई है, कभी सोचा आपने इसके बारे में? तो आप इस इसी चैप्टर में इसी को पढ़ना है कि एक बिजली का उत्पादन कैसे होता है और कैसे हमारे घर तक वो बिजली पहुंचती है। लिखा है कि हमें उद्योग, कृषि, परिवहन, संचार और प्रतिरक्षा के लिए भी शक्ति की आवश्यकता होती है, अर्थात ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ऊर्जा संसाधनों को विस्तृत रूप से परंपरागत और गैर परंपरागत संसाधनों में वर्गीकृत किया जाता है। तो ऊर्जा दो प्रकार की होती है, जिसे हम नवीकरणीय और अनवीकरणीय कहते हैं। इसी को हम परंपरागत और गैर परंपरागत परंपरागत संसाधन के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। बात करते हैं परंपरागत स्रोत कौन से होते हैं। तो ऊर्जा के परंपरागत स्रोत वे हैं जो लंबे समय से सामान्य उपयोग में लाए जा रहे हैं, मतलब परंपरा चली आ रही है उनको उपयोग करने के लिए। और ऐसे में ईंधन और जीवाश्म ईंधन परंपरागत ऊर्जा के दो मुख्य स्रोत होते हैं। जीवाश्म क्या होता है? जो चट्टानों में दबा हुआ पौधों और जीव जंतुओं के अवशेष होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? जीवाश्म ईंधन कहते हैं, जैसे कोयला, पेट्रोलियम। तो ये परंपरागत स्रोत है जो सदियों से चले आ रहे हैं। जैसे ईंधन में कब बात कर लें हम, तो इसका उपयोग पका पकाने और ऊष्मा प्राप्त करने के लिए व्यापक रूप से होता है। हमारे देश में ग्रामीणों द्वारा उपयोग की जा गई पचास प्रतिशत से अधिक ऊर्जा ईंधन से प्राप्त की जाती है, ठीक है। अब यहाँ देख सकते हैं खनिज और प्राकृतिक गैस के बारे में बताया गया है। खनिज और प्राकृतिक गैस के बारे में कितने अच्छे से एक एक चीज यहाँ पे बताई गई है, आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। आप यहाँ देखिए जो है लिखा हुआ है कि खनिज तेल की अगर बात करें तो खनिज तेल के लाभ क्या हैं, तो आसानी से परिवहनीय है और पेट्रो रसायन उद्योग का आधार होता है। कौन? खनिज तेल होता है, ठीक है। हानि क्या होती है खनिज तेल से? तो तेल अधिप्लाव और गैस रिसाव के कारण ऑक्सीजन का अवक्षय होता है, निमुक्त प्रदूषण के कारण अम्ल वर्षा होती है और नए ईंधन का अन्वेषण आसान नहीं होता है। ये कमियां हो गई। बात करें हम प्राकृतिक गैस की, तो प्राकृतिक गैस के लाभ क्या है? आसानी से परिवहन है पाइपलाइन के द्वारा, तेल और कोयले से अधिक स्वच्छ है और तेल से सस्ता होता है। यह प्राकृतिक गैस के लाभ है, हानि वही हो गया। अब कितनी इंपॉर्टेंट बात यहाँ बताई गई है एनसीईआरटी में, अगर इसको हम ठीक से नहीं पढ़ेंगे तो बड़ी बड़ी किताबों में यही बात को लिखा होता है, बस थोड़ा सा घुमा फिरा के लिखते हैं तो हमें लगता है कि कितनी अच्छी बात बता रहे हैं, ठीक है।
ऊर्जा के परंपरागत स्रोत की अगर हम बात करें तो इसमें ईंधन में लाभ क्या है? सुप्राय मतलब हर जगह प्राप्त है, बहुसंख्यक लोगों को ऊर्जा प्राप्त करता है। हानि क्या होती है? तो संग्रह में अधिक समय लगता है, लकड़ी लोग इकट्ठा करते हैं, प्रदूषण फैलाने वाला होता है, हरित गृह प्रभाव में वृद्धि करता है और निवनीकरण करता है, अर्थात वनों का विनाश करता है। ईंधन जो हम घरों पर इकट्ठा करते हैं, लकड़ी इकट्ठा करते हैं, गांव के लोगों को देखा होगा। कोयला का उपयोग क्या है? तो कोयला लाभ क्या है? विस्तृत रूप से उपलब्ध है, विद्युत रूपांतरण के लिए उपयुक्त है। तो विद्युत का उत्पादन सबसे ज्यादा किससे होता है? कोयले से होता है। हानि क्या है? प्रदूषण का स्रोत है, परिवहन के लिए भारी होता है। ठीक है। जल विद्युत का लाभ क्या है? तो जल विद्युत प्रदूषण मुक्त होता है। ठीक है। सिंचाई और मछली को पालन को बढ़ावा देता है और सस्ता होता है। हानि क्या होती है? स्थानीय समुदाय का विस्थापन होता है। जब डैम बनाया जाता है तो स्थानीय लोगों को वहां से हटाया जाता है। निम्न क्षेत्रों का जल प्लावन होता है और स्थापित करने में खर्चीला होता है जल विद्युत का, लेकिन जल विद्युत को हम नवीकरणीय स्रोत के रूप में समझ सकते हैं। ठीक है। अब यहाँ देख सकते हैं कि उत्तर पूर्व भारत में ईंधन ले जाती है एक महिला। अब इस लकड़ी को कम से कम तीन से चार घंटा में इकट्ठा किया होगा इतनी लकड़ी को, अब इसी से खाना बनेगा। तो गांव के लोगों के पास पेड़ नहीं होता है, वो सामुदायिक पेड़, सड़क किनारे जो पेड़ होते हैं, नहरों किनारे होते हैं, वहां से लकड़ी इकट्ठा करते हैं, दिन भर इकट्ठा करते हैं और तब अपने घर में जो है खाना बनाते हैं। ठीक है, तो वो ईंधन कहलाता है, याद रखना। आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो पौधों और जानवरों के अवशेष जो लाखों वर्षों तक धरती के अंदर दबे रहते हैं, ताप और दाब के प्रभाव से जीवाश्म ईंधनों में परिवर्तित हो जाते हैं। जीवाश्म ईंधन जैसे कोयला और पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस जो है परंपरागत ऊर्जा के स्रोत है। अब इसी क्वेश्चन को आई ए एस से पूछा गया था कि परंपरागत ऊर्जा के स्रोत क्या हैं। कई लोगों के क्वेश्चन गलत हो गए। यहाँ साफ साफ क्लास एट के एनसीईआरटी में दिया है, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस ये परंपरागत ऊर्जा के स्रोत हैं। इन खनिजों के भंडार सीमित हैं। विश्व की बढ़ती जनसंख्या जिस दर से इनका उपयोग कर रही है वह इनके निर्माण की दर से कहीं अधिक है, इसलिए शीघ्र समाप्त होने वाले हैं। तो याद रखना, आज से पचास साल बाद पेट्रोलियम, पेट्रोल, कोयला, पेट्रोल और प्राकृतिक गैस समाप्त हो जाएंगे। इसीलिए सरकार का जो उद्देश्य लक्ष्य है कि हम अनवीकरणीय ऊर्जा की ओर बढ़ें, सॉरी नवीकरणीय ऊर्जा की ओर बढ़ें, सौर ऊर्जा की ओर, जल विद्युत की ओर। इसलिए देखा होगा आजकल इलेक्ट्रॉनिक वाहन को बढ़ावा दिया जा रहा है पेट्रोलियम, पेट्रोल और डीजल गाड़ी को छोड़ करके। ठीक है, अब हम बात करेंगे कोयला का। तो कोयला से जो बिजली उत्पादन होती है उसे हम तापीय ऊर्जा कहते हैं, ये बात याद रखना। कोयला को जला करके भाप बनाया जाता है और उससे बिजली उत्पादन होती है। तो कोयला से जो बिजली उत्पादन होती है उसे हम तापीय ऊर्जा कहते हैं, ये बात याद रखना। भूतापीय नहीं कहेंगे हम, इसे तापीय ऊर्जा कहते हैं, ये बात याद रखना। ठीक है, यहाँ लिखा हुआ है यह बहुतायत में पाए जाने वाला जीवाश्मी ईंधन है। सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है? कोयला पाया जाता है, लेकिन ये समाप्त होने के कगार पे है। तो कोयला कैसा ईंधन है? जीवाश्म ईंधन है, ठीक है। इसका उपयोग घरेलू ईंधन उद्योगों जैसे लोहा, इस्पात, वाष्प ईंधनों और विद्युत उत्पन्न करने में किया जाता है। कोयले से प्राप्त विद्युत को तापीय ऊर्जा कहा जाता है। मैंने आपसे आप बताया अभी, तो जो कोयले से विद्युत उत्पादन होता है उसे हम तापीय ऊर्जा कहते हैं, ये बात याद रखना। आगे है कोयले का कोयला जिसका हम आज उपयोग कर रहे हैं वह लाखों वर्ष पूर्व विशाल फन और दलदल के पृथ्वी की परतों में दबने से बना है। कोयला इसलिए अंतर्हित धूप के रूप में जाना जाता है, ये भी याद रखना है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा है कि विश्व में अग्रणी कोयला उत्पादक देशों में चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, जर्मनी, रूस, दक्षिण अफ्रीका और फ्रांस है। भारत के कोयला उत्पादक क्षेत्र कौन कौन से हैं? तो पश्चिम बंगाल में रानीगंज है और झरिया और धनबाद, बोकारो झारखंड में है, जहाँ पे कोयले का उत्पादन सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब बात करते हैं पेट्रोलियम। पेट्रोलियम कहाँ पाया जाता है याद रखना, तो पेट्रोलियम अवसादी या परतदार चट्टानों में ये पाया जाता है, पहले आप याद रखिएगा। और पेट्रोलियम कच्चा माल है और पेट्रोलियम से ही पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल, मोम, प्लास्टिक, ये सब इसी से बनते हैं, पेट्रोल से, ठीक है। तो पेट्रोल कई चीज़ों का कच्चा माल है, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। इसे काला सोना भी कहा जाता है, ठीक है। लिखा है कि पेट्रोल जिससे आपकी कार चलती है और तेल जो आपकी साइकिल को जो है चरमराने से रोकता है, जो साइकिल में हम दवा वो डालते हैं ना, तेल डालते हैं, ठीक है, वो, वो उसकी बात कर रहा है। दोनों की शुरुआत गाढ़े काले द्रव से होती है जिसे पेट्रोलियम कहते हैं। तो पेट्रोलियम कच्चा माल है, याद रखिएगा। यह शैलों की परतों के मध्य पाया जाता है, परतदार शैलों के मध्य, और इसका बेधन अपतटीय और तटीय क्षेत्रों में तेल क्षेत्रों से किया जाता है। इसके बाद इसे परिष्करणशाला, परिष्करणशाला जानते हो किसे कहते हैं? रिफाइनरी को कहते हैं। रिफाइनरी जिसे यहाँ आपके बिहार में बरौनी रिफाइनरी है, ठीक है। इसके अलावा जो है हरियाणा में कौन सा है? तो पानीपत के पास रिफाइनरी है, ठीक है। तो रिफाइनरी में ही तेल का जो है क्या किया जाता है, वहां पर शुद्धिकरण किया जाता है और वहीं से कई अन्य उत्पाद बनाए जाते हैं, याद रखना। तो ये आप याद रखना कि ये जो है ये जो पेट्रोलियम होता है वो जो है रिफाइनरी में ही भेजा जाता है और वहाँ पर शुद्धिकरण किया जाता है और जिससे कई उत्पाद प्राप्त होते हैं, जैसे डीजल, पेट्रोल, मिट्टी का तेल, मोम, प्लास्टिक, स्नेहक तैयार किए जाते हैं, जिसको मैंने आपको बताया, ठीक है।
आगे यहाँ देखो लिखा है कि पेट्रोलियम और जो है पेट्रोलियम और इनसे बने उत्पादों को काला सोना कहा जाता है क्योंकि ये बहुत अधिक मूल्यवान है। पेट्रोलियम के मुख्य उत्पादक देश ईरान, इराक, सऊदी अरब और कतर हैं। अन्य मुख्य उत्पादक देशों में संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, वेनेजुएला, अल्जीरिया हैं। भारत में मुख्य तेल उत्पादक क्षेत्र में असम में डिगबोई है, मुंबई में बॉम्बे हाई है, कृष्णा गोदावरी नदियों का डेल्टा है जिसे हम केजी बेसिन कहते हैं। ठीक है, तो ये पेट्रोलियम उत्पादक देश पूरे विश्व और भारत की बात यहाँ पर की गई है। और पेट्रोल को कच्चा तेल है, इसी से कई से कई उत्पाद बनाए जाते हैं। पेट्रोलियम शब्द लैटिन भाषा के शब्दों के पेट्रा अर्थ सैल जो है ओलियस अर्थात अर्थ तेल से लिया गया है, इसलिए इसे पेट्रोलियम का अर्थ सैल तेल होता है, अर्थात इसे हम चट्टान तेल भी कहते हैं। ठीक है, आगे यहाँ लिखा है प्राकृतिक गैस क्या होती है। तो जहां याद रखना, जहां पर पेट्रोलियम पाया जाता है वहीं पर प्राकृतिक गैस भी पाई जाती है। प्राकृतिक गैस पेट्रोलियम निक्षेपों के साथ ही पाई जाती है, देखो मैंने यहाँ बताया, यहीं पे लिखा हुआ है। और तब विमुक्त होती है जब अपरिष्कृत तेल को धरातल पर लाया जाता है। इसका उपयोग घरेलू और वाणिज्यिक ईंधनों में किया जा सकता है। रूस, नॉर्वे, यू के और नीदरलैंड प्राकृतिक गैस के प्रमुख उत्पादक हैं। ठीक है, भारत में जैसलमेर, कृष्णा गोदावरी डेल्टा, केजी डेल्टा जिसे कहते हैं, त्रिपुरा, मुंबई के कुछ अपतटीय क्षेत्रों में प्राकृतिक गैस संसाधन पाए जाते हैं। विश्व के बहुत कम देशों के पास प्राकृतिक गैस के अपने पर्याप्त भंडार हैं। ठीक है, हमारे द्वारा जीवाश्मी ईंधनों के उपयोग की तीव्र वृद्धि से निरंतर चिंताजनक दर से इन्हें समाप्ति तक पहुंचा दिया है। मतलब इसका मतलब यह है कि ये बहुत तेजी से खत्म हो रहे हैं, हमें हमारे लिए चिंता का विषय है, इसीलिए हमें नया विकल्प खोजने की आवश्यकता है। लिखा है आगे, जीवाश्म ईंधन का अनियंत्रित जलना अनियंत्रित टोटी के टपकने के समान है जो अंततः सूख जाती है। इसने हमारा ध्यान ऊर्जा के विभिन्न गैर परंपरागत स्रोतों के दोहन की ओर बढ़ाया है जो जीवाश्म ईंधनों से स्वच्छतर विकल्प हैं, जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ये चीजें। ठीक है, तो आज ये समाप्त हो रहे हैं, इसीलिए हमें आज सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने की बात की जा रही है। संपीड़ित प्राकृतिक गैस को सी एन जी एक प्रचलित पर्यावरण हितैषी ऑटोमोबाइल ईंधन होता है क्योंकि यह पेट्रोलियम और डीजल की तुलना में कम प्रदूषण करता है। और देखा होगा आजकल शहरों में C N G auto, C N G bus ये सब चलते हैं जो पर्यावरण को कम नुकसान पहुंचाते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं जल विद्युत की। तो जल विद्युत भी एक जो है जो है एक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है, गैर परंपरागत स्रोत है और यह शुद्ध है और यहाँ से बिजली उत्पादन की आसानी से किया जा सकता है, लेकिन इससे नुकसान भी बहुत सारा होता है। ठीक है, जैसे यहाँ पर एक फोटो दिया गया है सलाल जल विद्युत परियोजना का, ये सलाल है, सलाल लिखा है, सलाल विद्युत जल परियोजना चिनाब नदी पर है, जम्मू कश्मीर में है, तो इसका एक एग्जाम्पल दिया गया है। ठीक है, लिखा है कि बांधों में बांधों में ऊर्जा जल अथवा नदी जल ऊंचाई से गिराने के लिए संग्रहित किया जाता है। तो पहले क्या करते हैं, डैम बना करके और पानी को पहले रोका जाता है। देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये डैम बना करके पहले पानी को रोका गया है और फिर पानी को तेजी से गिराया जाता है। और यहाँ देखो टरबाइन लगी है, टरबाइन चलने लगती है और इसी से विद्युत का उत्पादन होता है। और यहाँ देखो विद्युत का उत्पादन हो रहा है, बिजली यहाँ तार लगे हुए हैं, ठीक है। तो डैम का यही काम होता है। इसके अलावा इसमें मछली उत्पादन भी होता है। इसके अलावा ये पर्यटन का क्षेत्र भी होता है। तो जल भंडार का क्षेत्र ये यहीं से पानी नीचे की ओर गिराया जाता है और टरबाइन चला करके बिजली का उत्पादन किया जाता है। आगे पानी फिर नदी के माध्यम से आगे बह जाता है, ठीक है। तो हमारे देश में और दुनिया में बहुत सारे डैम बने हैं, उसी के बारे में भी यहाँ पर बताया जाएगा। लिखा है कि बांध के अंदर से पाइप के द्वारा बहता जल बांध के नीचे स्थित टरबाइन के ऊपर गिरता है। घूमते हुए ब्लेड जनरेटर को विद्युत के लिए घुमाते हैं या जल विद्युत कहलाती है। विद्युत उत्पन्न करने के बाद जो जल बचता है उसका उपयोग कृषि में किया जाता है। विश्व की ऊर्जा का एक चौथाई हिस्सा जल विद्युत से प्राप्त होता है। विश्व में जल विद्युत के अग्रणी उत्पादक देशों में पैराग्वे, नॉर्वे, ब्राजील, चीन है। भारत में कुछ महत्वपूर्ण जो है जल विद्युत जो है केंद्र कौन कौन से हैं? भाखड़ा नागल ये सतलज नदी पर है, गांधी सागर चंबल नदी पर है, नागार्जुन सागर कृष्णा पर है और दामोदर घाटी परियोजना आपको पता ही है। ये सब जो है उदाहरण है जल विद्युत के, ठीक है। विश्व का पहला जल विद्युत उत्पन्न करने वाला देश कौन बना है? नॉर्वे है, ये भी आप याद रखना। अब इस मैप के माध्यम से कितना अच्छे से समझाया गया है, आप इसको समझ सकते हैं कि बिजली उत्पादन कैसे होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, गैर ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत की अगर हम बात करें तो गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत वो होते हैं जिनमें ईंधन का उपयोग नहीं होता है और वो जो है अन्य स्रोत कौन कौन से हो सकते हैं, तो इसमें सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, इन सब का उपयोग किया जाता है। अभी सबके बारे में यहाँ एक एक करके बढ़ेंगे हम लोग। लिखा है, जीवाश्म ईंधनों के बढ़ते उपयोग से ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों का अभाव उत्पन्न हो रहा है। ऐसा अनुमान किया गया है कि यदि वर्तमान दर से इनका उपभोग लगातार होता रहा तो इन ईंधनों के भंडार समाप्त हो जाएंगे। इसके अतिरिक्त इनका उपयोग पर्यावरणीय प्रदूषण भी पैदा करता है। इसलिए गैर परंपरागत स्रोत जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा जो कि नवीकरणीय हैं के उपयोग की आवश्यकता है। आज देखो भारत सरकार, आप अलग अलग स्टेट सरकार, चाहे बिहार हो चाहे यू पी हो, सब जो है गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत की ओर ही ध्यान खींच रहे हैं। क्या आप जानते हैं, यहाँ लिखा हुआ है कि क्या आप जानते हैं विश्व का प्रथम सौर और पवन चालित बस अड्डा कहाँ बनाया गया था? स्कॉटलैंड में बनाया गया था, ये भी याद रखना है। अब बात करते हैं सौर ऊर्जा की। तो सौर ऊर्जा सूर्य की ऊष्मा और प्रकाश ऊर्जा हमारे द्वारा प्रतिदिन अनुभव की जा सकती है। सूर्य से प्राप्त सौर ऊर्जा सौर सेलों में विद्युत उत्पन्न करने के लिए प्रयोग की जाती है। इनमें से कई से, सेलों को सौर पैनलों से तापन और प्रकाश के लिए शक्ति उत्पन्न करने के लिए जोड़ा जाता है। धूप की प्रचुरता वाले जो है उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में जो है कटिबंधीय क्षेत्र देशों के लिए सौर ऊर्जा के उपयोग की जो है प्रौद्योगिकी लाभदायक होती है। तो उष्णकटिबंध मैंने आपको बताया था। तो कर्क और मकर रेखा के बीच के क्षेत्र को क्या कहते हैं? उष्णकटिबंध। तो जो देश यहाँ है वहाँ सौर ऊर्जा ज़्यादा प्राप्त होती है, तो यहाँ विद्युत उत्पादन ज़्यादा किया जा सकता है। फिर लिखा हुआ है आगे, सौर ऊर्जा उपयोग का सौर ताप तापक, सौर कूलर, सौर ड्रायर के साथ साथ समुदाय को रोशनी देने और यातायात संकेतकों में भी किया जाता है। आजकल देखा होगा सड़क पर जो लाइट लगाई जाती है वो भी सौर ऊर्जा से ही चलते हैं। ठीक है, अब यहाँ देख सकते हैं कि सबके लाभ और हानि के बारे में यहाँ बताया गया है। जैसे पवन ऊर्जा, पवन ऊर्जा के क्या लाभ हो सकते हैं, क्या हानि हो सकती है। अब जो चीज़ें यहाँ लिखी गई हैं वो बातें आपको कहीं और मिलेंगी नहीं। ठीक है, यहाँ लिखा है लाभ क्या है, तो प्रदूषण मुक्त होते हैं, एक बार स्थापित हो जाने पर विद्युत उत्पादन की कम लागत होती है, सुरक्षित और साफ होता है। हानि क्या हो सकती है, ध्वनि प्रदूषण बहुत होता है इससे। पवन चक्कियों को स्थापित करना महंगा होता है, रेडियो और दूरसंचार के प्रसारण संकेतों में व्यवधान होता है, पक्षियों के लिए हानिकारक होता है, बहुत सारे पक्षी कट के मर जाते हैं इसमें। सौर ऊर्जा की बात करें तो सौर ऊर्जा जो है ये हर जगह प्राप्त है, प्रदूषण मुक्त होती है, खर्चीली होती है और स्रोत के जो है विकसित होने पर ऊर्जा बर्बाद होती है। ज्वारीय ऊर्जा क्या होती है आगे बताऊंगा अभी मैं। इसे पर्यावरण मुक्त होती है, प्रदूषण मुक्त होती है, हर जगह उपलब्ध है, वन्य जीव आवास को नष्ट कर देती है, दोहन में कठिनाई होती है। इसके अलावा परमाणु ऊर्जा क्या है, बड़ी मात्रा में ऊर्जा उत्पादन होता है, रेडियो एक्टिव जो है व्यर्थ को उत्पन्न करता है, खर्चीला होता है। बायोगैस क्या होती है, जो गोबर से बनता है, कम लागत होता है, उपयोग में आसान होता है। जैव जो है व्यर्थ का उपयोग बायोगैस का उत्पादन हो सकता है, हरित गृह प्रभाव का कारण बनता है, मीथेन से निकलती है। भूतापीय ऊर्जा, पृथ्वी के अंदर जो है भूतापीय है, जैसे बिहार में जो है गया में, मुंगेर में, इन जहाँ पे भूतापीय के स्रोत हैं। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में है, उड़ीसा में है। तो इससे लाभ क्या होता है, तो स्वच्छ पर्यावरण हितैषी और हर समय उपलब्ध होता है, शहर से बहुत दूर अवस्थित होने के कारण विद्युत वाहन खर्चीला होता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये लाभ हानि इसके बारे में पूरा दे दिया गया है, आप इसको ये देख सकते हैं कि कितनी इंपॉर्टेंट बातें एनसीईआरटी में यहाँ पे दी गई हैं, इसीलिए एनसीईआरटी को ठीक से पढ़ने की आवश्यकता पड़ती है। आगे बढ़ते हैं, पवन ऊर्जा की बात कर लेते हैं। तो ऊर्जा, पवन ऊर्जा का जो है का एक संप्राय स्रोत है। पवन चक्कियों का उपयोग अनाजों को पीसने और जल निकालने के लिए चिरकाल से चला आ रहा है, मतलब प्राचीन काल से होता रहा है। वर्तमान पवन चक्कियों में तीव्र ऊर्जा से चलती हवाएं पवन चक्की को घुमाती हैं, जो विद्युत उत्पादन करने के लिए जनरेटर से जुड़ी होती हैं। पवन चक्कियों के समूह से युक्त पवन फार्म तटीय क्षेत्रों में और जो है पवन पर्वत घाटियों में प्रबल ऊर्जा लगातार जो है लगातार हवाएं वहां चलती रहती हैं और जिससे जो है वहां पर पवन इससे जो है फार्म लगाए जाते हैं और वहां पर विद्युत उत्पादन होता रहता है। ठीक है, अब यहाँ चीज़ हमें समझना है कि पवन जो फार्म होता है वो कहाँ, पवन फार्म मतलब एक जगह पे बहुत सारे पवन चक्की लगाना, ठीक है। तो Netherland, Germany, Denmark, U K, U S, Spain में ये पाए जाते हैं जो पवन ऊर्जा उत्पादन में उल्लेखनीय योगदान देते हैं, ठीक है। अब यहाँ एक चीज़ और समझना है ध्यान से कि जो पवन ऊर्जा होती है वो या तो तटों के, के पास या तो पर्वत घाटियों में लगाए जाते हैं। जैसे मान लो ये तट है तो तटों के पास समुद्री और स्थलीय हवाएं चलती हैं, तो यहाँ पवन चक्की लगाना क्या है, आसान है। दूसरा पर्वत घाटियों में, कैसे, मान लीजिए पर्वत है और ये घाटी है, तो पर्वत की घाटियों पर लगाते हैं तो पर्वतों से हवाएं नीचे उतरती हैं, तब इससे पवन चक्की चलती है। तो ये दो क्षेत्र बहुत जो है उपयोगी होते हैं पवन ऊर्जा के लिए, ठीक है। अब आते हैं परमाणु ऊर्जा की बात कर लेते हैं। तो हमारे यहाँ परमाणु ऊर्जा यूरेनियम, थोरियम इस सबसे चलती है, परमाणु ऊर्जा बनती है। और परमाणु ऊर्जा के केंद्र हमारे देश में बहुत सारे हैं, उनका एक विवरण जो है मैं आगे बताऊंगा कि पवन ऊर्जा के क्षेत्र कौन कौन से हैं, इसको आगे चैप्टर में बताऊंगा अच्छे से, उसको देख लेना कहाँ कहाँ पे पवन ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा उत्पन्न हो रहा है, ठीक है। जैसे हम अगर एक इस मैप को देखें तो इस मैप पे आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में नरोरा, गुजरात में काकरापारा, रावत भाटा कहाँ है राजस्थान में, कैगा कहाँ है कर्नाटक में, कालपक्कम कहाँ है तो यह कुडमकुलम कहाँ है तमिलनाडु में। तो ये सब पवन जो है परमाणु ऊर्जा के प्रमुख केंद्र हैं। लिखा हुआ है परमाणु ऊर्जा प्राकृतिक तौर से प्राप्त रेडियो सक्रिय पदार्थ जैसे यूरेनियम और थोरियम के परमाणुओं के केंद्रक में संग्रहित ऊर्जा से प्राप्त की जाती है। तो परमाणु ऊर्जा के लिए कच्चा माल क्या हो गया, यूरेनियम और थोरियम। और थोरियम भारत में सबसे ज्यादा पाया जाता है, मोनाजाइट बालू पाया जाता है केरल में, ठीक है। ये पदार्थ नाभिकीय रिएक्टरों में नाभिकीय विखंडन से गुजरते हैं और उत्सर्जन ऊर्जा की प्राप्ति होती है। परमाणु ऊर्जा के सबसे बड़े उत्पादक संयुक्त राज्य अमेरिका है, यूरोप है। भारत में राजस्थान, झारखंड के पास यूरेनियम के विशाल निक्षेप हैं। थोरियम विशाल मात्रा में केरल के मोनाजाइट बालू पाया जाता है, देखो मैंने आपसे बताया वही लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा भारत में स्थित परमाणु ऊर्जा केंद्र कौन कौन से हैं? तमिलनाडु में कलपक्कम, अभी मैंने मैप दिखाया, महाराष्ट्र में तारापुर, राजस्थान में कोटा के निकट राणा प्रताप सागर जिसे हम रावत भाटा कहते हैं, उत्तर प्रदेश में नरोरा और कर्नाटक में कैगा। ये सब भारत के परमाणु केंद्र हैं जहां परमाणु ऊर्जा उत्पादन किया जाता है। फिर है आपका भूतापीय ऊर्जा। भूतापीय ऊर्जा क्या होता है पहले समझ लीजिएगा। पृथ्वी के अंदर ज्वालामुखी क्रियाएं होती हैं, तो वहां की ज्वालामुखी क्रियाओं के कारण जो है पानी ऊपर के अगर कोई तालाब का क्षेत्र है तो गर्म हो जाता है। अब जैसे मान लीजिए ये कोई तालाब है और नीचे परमाणु ये जो है आपका क्या कहते हैं ज्वालामुखी क्रिया अगर वहां पे है तो वहां से होता क्या है कि इससे ये पूरा चट्टान गर्म हो जाती है और यहाँ जो पानी भरा होता है वो पानी भी गर्म हो जाता है, तो भाप बना करके उस पानी जो भाप निकलती है उस पानी को इकट्ठा करते हैं और उसी से ऊर्जा उत्पादन करते हैं, उसी को हम भूतापीय ऊर्जा कहते हैं। तो ताप ऊर्जा जो पृथ्वी से प्राप्त की जाती है भूतापीय ऊर्जा कहलाती है। पृथ्वी के अंदर गहराई बढ़ने के साथ तापमान में लगातार वृद्धि होती जाती है। कभी कभी यह तापमान ऊर्जा भू सतह पर गर्म जल के झरनों के रूप में प्रकट हो, हो सकती हैं या ताप ऊर्जा शक्ति उत्पादन के करने में प्रयुक्त की जाती हैं। वर्षों से गर्म जल के स्रोतों स्रोतों जो है हमें भूतापीय ऊर्जा खाना बनाने, ऊष्मा प्राप्त करने, नहाने के लिए प्रयोग की जाती है। यू एस ए विश्व का सबसे अधिक भूतापीय ऊर्जा का संयंत्र यहाँ लगा हुआ है। इसके बाद न्यूजीलैंड, आइसलैंड, फिनलैंड और मध्य अमेरिका का स्थान आता है। भारत में भूतापीय ऊर्जा के संयंत्र हिमाचल प्रदेश में मणिकरण है और लद्दाख में पूगा पुगा घाटी है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये क्वेश्चन कई बार आया है कि मणिकरण किसके लिए प्रसिद्ध है, तो भूतापीय ऊर्जा के लिए हिमाचल प्रदेश में है। और जो है पूगा घाटी कहाँ है, तो ये है आपका कहाँ पर, लद्दाख में है। ठीक है, तो आप ये देखो दोनों जगह पर ये मैप दिया गया है, आप ये देख सकते हैं। ये मणिकरण का है और ये जो है भूतापीय ऊर्जा के बारे में बताया गया है। आप यहाँ मैप पे भी देख सकते हैं कि भूतापीय ऊर्जा के द्वारा जो है कैसे विद्युत उत्पादन करते हैं। लेकिन इससे पहले ये देखिए परमाणु ऊर्जा का है। परमाणु ऊर्जा में जो है नाभिकीय ये विखंडन द्वारा ऊष्मा प्राप्त करते हैं गर्म जल के द्वारा, और यहाँ से टरबाइन चलता है जिससे जनरेटर चलने लगता है और विद्युत का उत्पादन किया जाता है। ठीक है, नीचे है आपका यहाँ पे भूतापीय के बारे में दिखाया गया है। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं भूतापीय, यहाँ पे पृथ्वी के नीचे जो ज़्यादा गर्म होता है तो चट्टानें गर्म हो जाती हैं, इससे जो है जल स्रोत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं, भाप बनती है और वहीं से जो है टरबाइन चलाने के लिए उस पानी को इकट्ठा किया जाता है और उससे जो है जनरेटर से विद्युत उत्पादन होने लगता है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। यहाँ लिखा हुआ है ज्वारीय ऊर्जा। ज्वारीय ज्वार भाटा क्या होता है मैंने बता दिया है। तो जब ज्वार भाटा आता है तो उससे भी जो है विद्युत उत्पादन होता है। जैसे आप देख सकते हैं अगर यहाँ उच्च ज्वार आता है तो आप देखिए ये रोड ऊपर है, गाड़ियाँ चल रही हैं। ठीक है, जब उच्च ज्वार आता है तो ज्वार का पानी इस जो है यहाँ से अंदर प्रवेश करता है, तो यहाँ टरबाइन लगी होती है और टरबाइन घूमने लगती है और विद्युत उत्पादन शुरू हो जाता है। जब कभी कभी क्या होता है निम्न ज्वार आता है तो पानी ऊपर से नीचे की ओर गिरने लगता है, तभी टरबाइन चलती है और विद्युत उत्पादन होता है। तो उच्च ज्वार उच्च ज्वार की स्थिति में और निम्न ज्वार की स्थिति में विद्युत उत्पादन किया जाता है। तो ज्वार भाटा से हमें जो विद्युत उत्पादन होता है उसे हम ज्वारीय ऊर्जा कहते हैं। भारत में खंभाती खाड़ी इसका सबसे अच्छा स्थान माना जाता है। ठीक है, लिखा है ज्वार से उत्पन्न ऊर्जा को ज्वारीय ऊर्जा कहते हैं। इस ऊर्जा का विदोहन समुद्र के सकरे मुहाने में बांध के निर्माण से किया जाता है। उच्च ज्वार के उच्च ज्वार के समय सागरों उच्च ज्वार के समय ज्वारों की ऊर्जा का उपयोग बांध में स्थापित टरबाइन को घुमाने के लिए किया जाता है। फ्रांस, रूस, फ्रांस, भारत में कच्छ की खाड़ी में विशाल ज्वारी जो है ज्वारीय ऊर्जा के मील के क्षेत्र हैं। ठीक है, तो कहने का मतलब है कि कच्छ की खाड़ी और खंभात खाड़ी में भारत में ज्वारीय ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है। ठीक है, तो आप इसके माध्यम से समझ सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है, क्या आप जानते हैं विश्व का पहला ज्वारीय ऊर्जा स्टेशन कहाँ बना था? तो फ्रांस में लगाया गया था। ठीक है, अब आते हैं बायोगैस। बायोगैस क्या होता है? तो गोबर गैस को ही या जो जैव अपशिष्ट होते हैं जो उससे ऊर्जा उत्पन्न होती है उसे हम बायोगैस कहते हैं। ठीक है, जिसे हम गोबर गैस कह सकते हैं। ठीक है, लिखा है जैविक अपशिष्ट जैसे मृत पौधे, जंतुओं के अवशेष, पशुओं का गोबर, रसोई के अपशिष्ट को गैसीय ईंधन में बदला जा सकता है, इसे बायोगैस कहते हैं। जैविक अपशिष्ट बैक्टीरिया द्वारा बायोगैस संयंत्र में अपघटित होते हैं, जो कि अनिवार्य रूप से मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड का मिश्रण होता है। बायोगैस खाना बनाने, विद्युत उत्पादन का सर्वोत्तम ईंधन है और इससे प्रतिवर्ष बड़ी मात्रा में जैव खाद उत्पन्न भी होती है, तो इससे जैविक खाद भी उत्पन्न किया जा सकता है। ऊर्जा सर्वव्यापी है, लेकिन इस ऊर्जा का विदोहन बहुत ही कठिन है और खर्चीला है। इसमें से प्रत्येक व्यक्ति ऊर्जा को नष्ट न करके एक भिन्नता ला सकता है। ऊर्जा की बचत ही ऊर्जा का उत्पादन है। सभी अभी कार्य करें और ऊर्जा के भविष्य को सुनहरा बनाएं, ये एक मैसेज दिया गया है। ठीक है, अब यहाँ क्वेश्चन दिया गया है, आप क्वेश्चन को आप आसानी से हल कर सकते हैं। ठीक है, आप यहाँ देखिए सारे क्वेश्चन दिए गए हैं। अब क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से आपको बिल्कुल एक एक करके हल होते चले जाएंगे। ठीक है, यह है क्लास एट NCERT का चौथा चैप्टर है और यह है आपका कृषि। इसमें हम कृषि के बारे में जानेंगे। यहाँ पे एक कहानी दी गई है। दिया गया है कि गुरप्रीत, मधु और टीना एक गांव से गुजर रहे थे। वहां उन लोगों ने एक किसान को खेत की जुताई करते हुए देखा। एक भूमिका बनाई गई है। ठीक है, किसान ने उन लोगों से कहा कि वह गेहूं की बुआई करने जा रहा है और मृदा को अधिक उपजाऊ बनाने के लिए अभी खाद डाला है। उसने बच्चों से कहा कि गेहूं मंडी में अच्छी कीमत पर बिकेगा, वहां से उसे आटे में परिवर्तित करके कारखानों में डबलरोटी और बिस्कुट बनाने के लिए ले जाया जाएगा। इसका मतलब है कि इसमें कृषि और उद्योग दोनों की भूमिका को यहाँ पर जोड़ दिया गया है। लिखा है कि पौधे से परिष्कृत उत्पाद तक के रूपांतरण में तीन प्रकार की आर्थिक क्रियाएं सम्मिलित होती हैं। इसका कहने का मतलब यह है कि खेत में पौधों से लेकर के और उत्पाद बनाने तक तीन क्रियाएं होती हैं, प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय क्रियाएं होती हैं। प्राथमिक क्रियाओं के अंतर्गत, जिसे हम अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्र कहते हैं, तो प्राथमिक क्रियाओं के अंतर्गत उन सभी क्रियाओं को सम्मिलित किया जाता है जिनका संबंध प्राकृतिक संसाधनों के उत्पादन और निष्कर्षण से होता है। कृषि, मत्स्यन और संग्रहण जो है इनके अच्छे उदाहरण हैं। द्वितीय क्रिया के क्रियाओं क्रियाएं इन संसाधनों के प्रसंस्करण से संबंधित है, मतलब कि उनको बनाने से जुड़ी हुई हैं। क्या क्या है? जैसे इस्पात विनिर्माण, डबल रोटी पकाना, कपड़ा बुनना इन क्रियाओं के उदाहरण हैं जिसे हम औद्योगिक क्षेत्र कहते हैं। तृतीय क्रियाएं प्राथमिक और द्वितीय क्रियाएं क्षेत्र को सेवाएं सेवा कार्यों द्वारा सहयोग प्रदान करती हैं, अर्थात सेवा क्षेत्र इसमें शामिल होता है। यातायात, व्यापार, बैंकिंग, बीमा और विज्ञापन तृतीय जो है तृतीय क्रियाओं के उदाहरण हैं जो सेवाएं प्रदान करते हैं। कृषि एक प्राथमिक क्रिया है। फसलों, फलों, सब्जियों, फूलों को उगाना, पशुधन पालन इसमें सम्मिलित है। विश्व में पचास प्रतिशत लोग कृषि से संबंधित क्रियाओं में संलग्न है, मतलब शामिल हैं। भारत की दो तिहाई जनसंख्या अब तक कृषि पर निर्भर हो चुकी है, मतलब है। ठीक है, यहाँ लिखा है अनुकूल स्थलाकृति, मृदा, जलवायु कृषि क्रियाकलाप के लिए अनिवार्य है। जिस भूमि पर फसलें उगाई जाती हैं कृषिगत भूमि कहलाती हैं। आप मानचित्र में देख सकते हैं, नीचे एक मानचित्र दिया है। आप ये बताता हूँ कि कृषि क्रियाकलाप विश्व के उन्हीं प्रदेशों में संकेंद्रित है जहाँ फसल उगाने के लिए उपयुक्त कारण विद्यमान है। ठीक है, आगे मैं आपको बताते हैं हम। यहाँ लिखा हुआ है शब्द उत्पत्ति। एग्रीकल्चर शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्दों एगर या एग्री जिसका अर्थ मृदा और कल्चर जिसका अर्थ कृषि करने से हुआ है। यहीं से एग्रीकल्चर शब्द का उत्पादन मतलब शब्द की उत्पत्ति हुई है। ठीक है, अब आप लोग विश्व के इस मैप को देखिए तो कृषि उन क्षेत्रों में हो रही है जो मैदानी क्षेत्र हैं या जहां जलवायु अच्छी है, जैसे यूरोप का आपका पश्चिमी क्षेत्र, उत्तरी अमेरिका का पूर्वी क्षेत्र, और ये देखो तटीय क्षेत्र में दक्षिण अमेरिका में, अफ्रीका के कुछ तटीय क्षेत्रों में या कुछ जो है आंतरिक भागों में जहाँ पे मैदान है। भारत में आप देख सकते हैं कहाँ कृषि ज़्यादा हो रही है, यहाँ छोटा नागपुर का पठार को और जो है मरुस्थल को छोड़ दिया गया है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी क्षेत्र में ज़्यादा कृषि होती है, चाइना के पूर्वी क्षेत्र में ज़्यादा कृषि होती है। तो कृषि के भी अपने कुछ खास क्षेत्र हैं जहाँ पे कृषि की जाती है, खास करके मैदानी क्षेत्रों में जहाँ पे नदियाँ मैदानों का निर्माण करती हैं। ठीक है, क्या आप जानते हैं कितनी महत्वपूर्ण बातें यहाँ दी गई हैं, और देखा होगा अक्सर यही सब क्वेश्चन पेपर में आता है। जो है एग्रीकल्चर में क्या क्या शामिल है, देखो यहाँ पर कल्चर तो लिखा हुआ है, एग्री एग्रीकल्चर जोड़ देंगे तो क्या होगा, कृषि। मृदा की जुताई, फसलों को उगाना, पशुपालन, विज्ञापन, कला, इसे खेती भी कहते हैं। तो आप देखो बच्चों को समझाया गया है कितने अच्छे से, कल्चर हर जगह लगा है, शब्दों का हेरफेर किया गया है।
सेरीकल्चर, ये देखिए रेशम उत्पादन को सेरीकल्चर कहते हैं। पीसी कल्चर, पीसी कल्चर मछली उत्पादन के लिए है। बीटी कल्चर जो है अंगूरों की खेती के लिए है। हार्टिकल्चर उद्यान कृषि के लिए है, जहाँ पर फूलों, सब्जियों और फलों की कृषि की जाती है, उसे हम हार्टिकल्चर कहते हैं। तो देखिए कितना इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ बताया गया और यही सब क्वेश्चन एग्जाम में आते भी हैं। अब हम लोग कृषि तंत्र को समझते हैं, एग्रीकल्चर जो है सिस्टम को समझते हैं। तो कृषि या खेती को एक तंत्र के रूप में देखा जा सकता है। इसके महत्वपूर्ण निवेश क्या होते हैं? बीज, उर्वरक, मशीनरी और श्रमिक। जुताई, बुआई, सिंचाई, निराई, कटाई इसकी मुख्य सक्रियाएं होती हैं। इस तंत्र के निर्गतों के अंतर्गत फसल, ऊन, डेयरी और कुक्कुट उत्पादन आते हैं। ठीक है, अब यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे कृषिगत भूमि का कृषि पद्धति, मतलब कि एक किसान क्या क्या क्रियाविधि कर रहा है, ये बच्चों को समझाने के लिए किया गया है। ठीक है, मानवीय निवेश क्या होता है, तो उसमें जो है हम श्रम लगाते हैं, मशीनरी, रसायन, इस सबका भंडारण, इस सबका उपयोग होता है। और भौतिक निवेश क्या होता है, सूर्य का प्रकाश, वर्षा, मृदा, ढाल, तापमान, और तब जाकर के फसलों का उत्पादन होता है। ठीक है, तो फसल उत्पादन कैसे होता है उसी के बारे में ये बताया गया है। अब बात कर लेते हैं कृषि के प्रकार। कृषि कितने प्रकार के हो सकते हैं, तो उससे पहले देख लेते हैं कि जैविक कृषि किसे कहते हैं। तो जैविक कृषि के लिए जानते क्या होता है, जैविक कृषि जो है जिसमें रासायनिक खाद का उपयोग नहीं होता है उसे हम जैविक कृषि कहते हैं। इसी के बारे में यहाँ बताया गया है। ठीक है, और जैविक कृषि को बढ़ावा देने के लिए इस बार के बजट में जो है प्रणाम योजना की शुरुआत भी की गई है। ठीक है, कृषि के प्रकार देख लेते हैं। तो विश्व में कृषि विभिन्न तरीकों से की जाती है। भौगोलिक दशाओं, उत्पाद की मांग, श्रम, तकनीक के स्तर के आधार पर कृषि को मुख्य प्रकारों में वर्गीकृत की जा सकती है। निर्वाह कृषि और वाणिज्यिक कृषि। निर्वाह कृषि किसे कहते हैं, जिसमें परिवार के सब सदस्य मिलकर के काम करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है, इस प्रकार की कृषि जो है कृषक परिवार की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया जाता है, मतलब वो केवल अपने जीवन के निर्वाह के लिए कृषि करते हैं। और वाणिज्यिक कृषि होती है पैसा कमाने के लिए। पारंपरिक रूप से कम उपज प्राप्त करने के लिए निम्न स्तरीय तकनीक, प्रौद्योगिकी, पारिवारिक श्रम का उपयोग किया जाता है। निर्वाह कृषि को पुनः दहन निर्वाह कृषि और आदिम निर्वाह कृषि में वर्गीकृत कर सकते हैं। तो गहन निर्वाह कृषि किसे कहते हैं कि जब पूरा परिवार के छोटा भूखंड छोटा हो और पूरे परिवार के मिल के लोग जब कृषि करते हैं तो उसे गहन निर्वाह कृषि कहते हैं। देखो यहाँ लिखा हुआ है कि गहन निर्वाह कृषि में किसान एक छोटे भूखंड पर साधारण औजारों और अधिक श्रम से खेती करता है। अधिक श्रम मतलब पूरा परिवार मिल के खेती करता है।
अधिक श्रम, अधिक धूप वाले दिनों से युक्त जलवायु और उर्वर मृदा वाले खेत में एक वर्ष में एक से अधिक फसलें उगाई जा सकती हैं। चावल मुख्यतः मुख्य फसल होती है। अन्य फसलों में गेहूं, मक्का, दलहन, तिलहन शामिल हैं। गहन निर्वाह कृषि दक्षिण और दक्षिण पूर्वी और पूर्वी एशिया के सघन जनसंख्या वाले मानसूनी प्रदेशों में की जाती है। और आदिम निर्वाह कृषि में में जो है हस्तांतरित कृषि या चलवासी कृषि शामिल होती है, जो आदिवासियों द्वारा किया जाता है। यहाँ लिखा हुआ है हस्तांतरित कृषि क्या कहते हैं, जिसे हम झूम खेती कहते हैं, तो ये जनजातियों द्वारा किया जाता है। ठीक है, अमेर अमेजन बेसिन के सघन वन क्षेत्रों, उष्णकटिबंधीय अफ्रीका, दक्षिण पूर्व एशिया, उत्तर पूर्वी भारत, मतलब उत्तर पूर्वी भारत जहाँ जनसंख्या जनजातियों ज्यादा है, के भागों में प्रचलित है। कौन सी खेती? झूम खेती। ये भारी वर्षा और वनस्पति के तीव्र जो है पुनर्जनन वाले क्षेत्र हैं। वृक्षों को काटकर जलाकर भूखंड को साफ किया जाता है, तब राख को मृदा में मिलाया जाता है और मक्का, रतालू, आलू और कसावा जैसे फसलों के उगाया जाता है। भूमि की उर्वरकता समाप्त होने के बाद वह भूमि को छोड़ करके जो है कृषक एक नए भूखंड का पता लगा लेता है और वहां पर हस्त जो है हस्तांतरित कृषि को कर्तन और दहन कृषि के रूप में भी जाना जाता है। तो मतलब एक बार यहाँ खेती किया, जब यहाँ उपजाऊपन खत्म हो गया, दूसरे जगह पे जंगल काट के चले गए, तो इससे जो है जंगल का विनाश भी होता है। क्या आप जानते हैं कि हस्तांतरित कृषि विश्व के विभिन्न भागों में विभिन्न नामों से जानी जाती है? और यही क्वेश्चन जो है आपके जो है अलग अलग एग्जामों में पूछा जाता है। जैसे झूमिंग कृषि उत्तर पूर्वी भारत में, मिल्पा मैक्सिको में, रोका ब्राजील में, लदांग मलेशिया में, यही सब क्वेश्चन एग्जाम में आते भी हैं। चलवासी पशुचारण क्या होता है? जो लोग जो है पशु चराते हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ऊंट को पालने के लिए, बकरी को। तो सहारा के अर्ध, सहारा मरुस्थल कहाँ है? अफ्रीका में। सहारा के अर्ध शुष्क और शुष्क प्रदेशों में, मध्य एशिया और भारत कुछ भागों में, राजस्थान, जम्मू कश्मीर में प्रचलित है। इस प्रकार की कृषि में पशु पशु चारक अपने पशुओं के साथ चारे और पानी के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान निश्चित मार्ग से घूमते हैं। इस प्रकार की गतिविधि जलवायु बाधाओं, भूभाग की प्रतिक्रिया स्वरूप उत्पन्न होती है। पशुचारक मुख्यतः भेड़, ऊंट, मवेशी, याक, बकरियां पाते हैं। ये पशुचारकों और उनके परिवारों के लिए दूध, मांस, ऊन, खाल और अन्य उत्पाद उपलब्ध कराते हैं। ठीक है, वाणिज्यिक कृषि किसे कहते हैं, व्यापारिक कृषि किसे कहते हैं, जो अंग्रेजों द्वारा शुरू की गई थी हमारे यहाँ, जिससे पैसा कमाया जाता है। जैसे वाणिज्यिक कृषि में फसल उत्पादन और पशुपालन बाजार में विक्रय हेतु किया जाता है। इससे इससे विस्तृत जो है कृषि क्षेत्र और अधिक पूंजी का उपयोग किया जाता है। अधिकांश कार्य मशीनों के द्वारा किया जाता है यहाँ पे। ठीक है, वाणिज्यिक कृषि में वाणिज्यिक अनाज कृषि, मिश्रित कृषि और रोपण कृषि शामिल है। ठीक है, तो वाणिज्यिक कृषि में अनाज कृषि, मिश्रित कृषि और रोपण कृषि, ये तीनों क्या होता है ये भी देख लेते हैं।
लिखा है कि वाणिज्यिक कृषि में, वाणिज्यिक अनाज कृषि में फसलें वाणिज्यिक उद्योग से उगाई जाती हैं। वाणिज्यिक उद्योग मतलब पैसा कमाने के लिए। गेहूं, मक्का समान रूप से उगाई जाने वाली फसलें हैं। उत्तरी अमेरिका, यूरोप और एशिया के शीतोष्ण घास के मैदान में वाणिज्यिक अनाज कृषि के मुख्य प्रमुख क्षेत्र है। ये क्षेत्र सैकड़ों हेक्टेयर के बड़े बड़े जो है फार्मों में विरल आबादी में पाए जाते हैं, मतलब जनसंख्या कम है, कृषि ज़्यादा है। अत्यधिक ठंडे वर्धन काल को ये बंधित करते हैं और केवल एक ही फसल यहाँ उगाई जाती है जो है गेहूं। ठीक है, इन प्रदेशों में, ठंडे प्रदेशों में। मिश्रित कृषि किसे कहते हैं? तो जब याद रखना पशुपालन के साथ साथ कृषि की जाती है तो उसे मिश्रित खेती कहते हैं। तो लिखा है मिश्रित खेती कृषि में भूमि का उपयोग भोजन और चारे की फसलें उगाने और पशुपालन के लिए किया जाता है। यह यूरोप, पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका, अर्जेंटीना, दक्षिण पूर्वी ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और दक्षिण अफ्रीका में प्रचलित है। ठीक है, जो जो शीतोष्ण घास के मैदान के क्षेत्र हैं। रोपण कृषि किसे कहते हैं? तो याद रखना रोपण कृषि उसे कहते हैं जिनके पेड़ होते हैं। रोपण का मतलब ये मत समझना कि धान की जो रोपाई होती है, नहीं, रोपण का मतलब होता है कि जो पेड़ होते हैं और जिनसे जो है फसलों का उत्पादन होता है। जैसे यहाँ लिखा है रोपण कृषि वाणिज्यिक कृषि का एक प्रकार है जहाँ चाय, कहवा मतलब कॉफी, काजू, रबड़, केला अथवा कपास की एकल फसल उगाई जाती है। इसमें बड़े बृहद पैमाने पर श्रम और पूंजी की आवश्यकता होती है। उत्पाद का प्रसंस्करण खेतों में ही और निकट के कारखानों में किया जाता है। इस प्रकार इस कृषि में परिवहन जाल के विकास की अनिवार्यता होती है। ठीक है, रोपण कृषि मुख्यतः मुख्य क्षेत्र विश्व के उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में पाए जाते हैं। मले मलेशिया में रबड़, ब्राजील में कहवा, भारत में भारत और श्रीलंका में चाय इसके प्रमुख उदाहरण है। तो चाय क्यों हमारे यहाँ पैदा किया जाता है? केवल बेचने के लिए किया जाता है, याद रखना। ठीक है, अब बात कर लेते हैं मुख्य फसलें कौन कौन सी हैं। तो विश्व की मुख्य फसल कौन सी है, भारत की मुख्य फसल कौन सी है? तो भारत की मुख्य फसल कौन सी है? चावल है। लेकिन विश्व की मुख्य फसल कौन सी है? गेहूं है, याद रखना। ठीक है, बढ़ती हुई जनसंख्या की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए विविध प्रकार की फसलें उगाई जाती हैं। फसलें कृषि आधारित उद्योगों के लिए भी कच्चे माल की आपूर्ति करती हैं। गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा मुख्य खाद्य फसलें हैं। ठीक है, इनका भोजन के रूप में इस्तेमाल होता है। जूट और कपास रेशेदार फसलें हैं। चाय और कहवा पेय फसलें हैं। यही सब एग्जाम में आता है और यही गलती होती है। ठीक है, आप देख सकते हैं चावल की यहाँ रोपाई हो रही है, रोपा जा रहा है, रोपण नहीं, रोपा जा रहा है। ठीक है, देखिए यहाँ पर चावल के बारे में क्या दिया गया है। यह विश्व की प्रमुख खाद्य फसल है। चावल जो है विश्व की प्रमुख खाद्य फसल है और भारत की भी प्रमुख खाद्य फसल है। लेकिन विश्व के स्तर पर अगर बात करें तो विश्व में चावल से ज्यादा प्रधानता गेहूं को दी जाती है, ये भी याद रखना। ठीक है, और मक्का को। यह उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय प्रदेशों का मुख्य आहार है। चावल के लिए उच्च तापमान, याद रखना, चावल के लिए उच्च तापमान, अधिक आर्द्रता और वर्षा की आवश्यकता होती है। यह फसल चीका युक्त जलोढ़ मृदा जिसमें जल रोकने की क्षमता हो क्षमता हो में सर्वोत्तम ढंग से बढ़ती है। चावल जो है चीन चावल उत्पादन में सबसे आगे है। इसके बाद क्रमशः भारत, जापान, श्रीलंका और मिस्र हैं। अनुकूल जलवायु दशाओं जैसे पश्चिमी बंगाल और बांग्लादेश में एक वर्ष में दो या से तीन फसलें उगाई जाती हैं। तो याद रखना, पश्चिम बंगाल, बांग्लादेश में पूरे साल चावल की खेती की जाती है। दूसरा है आपका गेहूं के बारे में। देखो, मशीनों द्वारा गेहूं कटाई हो रही है। गेहूं के वर्धन काल में मध्य मध्यम तापमान और वर्षा और सस्य कर्तन, फसल की कटाई के समय तेज धूप की आवश्यकता होती है। गेहूं कहा जा रहा है, जब गेहूं पैदा की जाती है तो वहाँ तापमान कम होना चाहिए और वर्षा कम होनी चाहिए, लेकिन जब गेहूं काटा जाए तो धूप तेज होनी चाहिए जिससे फसल तेजी से पक जाए। देखा होगा हमारे यहाँ इसीलिए मार्च अप्रैल में गेहूं काटा जाता है। इसका विकास सु अपवाहित दोमट मृदा में, मतलब जलोढ़ मृदा में सर्वोत्तम ढंग से होता है। गेहूं संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, अर्जेंटीना, रूस, यूक्रेन, ऑस्ट्रेलिया और भारत में विस्तृत रूप से उगाया जाता है। भारत में शीत ऋतु में गेहूं उगाया जाता है, यह भी याद रखना। आते हैं मिलेट। मिलेट को हम कहते हैं मोटा अनाज, जिसमें बाजरा प्रमुख है। मिलेट मतलब मोटा अनाज, ये मोटे अनाज के रूप में भी जाने जाते हैं और दो हज़ार तेईस मोटा अनाज के रूप में मनाया भी जा रहा है। और कम उपजाऊ और बलुई मृदा में उगाई जा सकती है। ये ऐसी फसल है जिसे कम वर्षा और उच्च से मध्यम तापमान और पर्याप्त सूर्य प्रकाश की आवश्यकता होती है। ज्वार, बाजरा, रागी भारत में उगाए जाते हैं। नाइजीरिया, चीन, नाइजर इसके अन्य प्रमुख उत्पादक हैं मोटे अनाज के लिए। ठीक है, आगे लिखा है मक्का। मक्का की बात कर लें तो मक्का याद रखना कई कलर के होते हैं। आजकल मक्का हाइब्रिड के रूप में कई कलर में होते हैं। तो मक्का की खेती भी हमारे देश में तो कम होती है, लेकिन दुनिया में बहुत ज़्यादा होती है। अमेरिका अमेरिका में बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, मक्का, इसके लिए मध्यम तापमान, वर्षा और अधिक धूप की आवश्यकता होती है। इसे सुअपवाहित उपजाऊ मृदा की आवश्यकता होती है। मक्का उत्तर अमेरिका, ब्राजील, चीन, रूस, कनाडा, भारत और मेक्सिको में उगाया जाता है। मक्का को कॉर्न के नाम से भी जाना जाता है। विश्व में इसकी विभिन्न रंग बिरंगी प्रजातियां पाई जाती हैं, खास करके चीन में। कपास की बात कर लें, कपास जो है यह जो है हमारे यहाँ गुजरात में सबसे ज़्यादा होता है। इसकी वृद्धि के लिए उच्च तापमान, हल्की वर्षा और दो से जो है दो सौ दस जो है पाला रहित दिन और जो है तेज चमकीली धूप की आवश्यकता होती है। पाला रहित होना चाहिए, नहीं तो कपास सूख जाएगा, मतलब खराब हो जाएगा। यह काली और जलोढ़ मृदा में सर्वोत्तम उगाई जाती है, मतलब काली मिट्टी में और जलोढ़ मिट्टी में जो है ये ज़्यादा उगाया जाता है कपास। इसीलिए कपास जहाँ उगाया जाता है उसको काली मिट्टी को कपासी मृदा भी कहा जाता है। चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, भारत, पाकिस्तान, ब्राजील, मिस्र कपास के अग्रणी उत्पादक हैं। यह सूती वस्त्र उद्योग के लिए एक महत्वपूर्ण कच्चा माल भी होता है। ठीक है, इसके बाद है पटसन। पटसन मतलब हो गया है जूट। जूट को हम पटसन बोलते हैं। इसको सुनहरा रेशा के नाम से भी जाना जाता है। यह जलोढ़ मृदा में अच्छे ढंग से विकसित होता है और इससे उच्च और इसे उच्च तापमान, भारी वर्षा और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है, जिसे पश्चिम बंगाल में यह फसल उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में उगाई जाती है और भारत और बांग्लादेश पटसन के उत्पादन में अग्रणी है। वर्तमान में भारत पटसन में सबसे आगे है। फिर है कॉफी। कॉफी को जो है कहवा भी कहते हैं। इसके लिए गर्म और आर्द्र जलवायु और सुअपवाहित दोमट मृदा की आवश्यकता होती है। इस फसल की वृद्धि के लिए पर्वतीय ढाल अधिक उपयुक्त होते हैं। ब्राजील कॉफी का सबसे अधिक अग्रणी उत्पादक है। इसके पश्चात कोलंबिया और भारत का स्थान आता है। एक यहाँ रोचक तथ्य दिया गया है, कॉफी की खोज किसने की। ठीक है, कॉफी की खोज के विषय में विभिन्न कहानियां प्रचलित हैं। लगभग आठ सौ पचास ईस्वी में कालंदी नाम की एक अरबवासी जो बकरी चराने वाला था, अपनी बकरियों की अनोखी उछल कूद और हरकतों को देखकर परेशान था। एक दिन उसने भी उस सदाहरित पौधे की फलियों को चखकर देखा तो उन्हें उसकी बकरियां प्रतिदिन खाया करती थी। उससे आनंद के भाव का अनुभव हुआ। इसके बाद जो है विश्व में इसीलिए कहा जाता है कॉफी का उत्पादन किया गया। एक रोचक कहानी दी गई है, ऐसा परंपराओं में हमारे यहाँ बताया गया है। अब आते हैं चाय के बारे में बात कर लेते हैं। चाय बगानों में उगाई जाने वाली एक पेय फसल है। ठीक है, इसकी कोमल पत्तियों की वृद्धि के लिए ठंडी जलवायु और वर्ष भर समवितरित उच्च वर्षा की आवश्यकता होती है। मतलब इसके लिए वर्षा होनी चाहिए। इसके लिए सुअपवाहित दोमट मृदा अर्थात जलोढ़ मृदा और मंद ढाल की आवश्यकता होती है। तो चाय हमेशा मंद ढाल पर ही होती है। पत्तियों को चुनने के लिए अधिक संख्या में श्रमिकों की आवश्यकता होती है, आप देख सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। याद रखना चाय की भी रोपण फसल हो, ये भी याद रखना। अब बात करते हैं जो है कृषि का विकास। तो कृषि का विकास का संबंध बढ़ती जनसंख्या की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए कृषि के उत्पादन को बढ़ाने की दिशा में किए जाने वाले प्रयासों से है। यह कई तरीकों से प्राप्त की जा सकती है, जैसे बोए गए क्षेत्र में, में विस्तार करके, बोई जाने वाली फसलों की संख्या बढ़ा करके, सिंचाई सुविधाओं में सुधार करके, उर्वरकों और उच्च उपज देने वाली बीजों के प्रयोग के द्वारा। कृषि का मशीनीकरण भी कृषि के विकास का एक पहलू है। कृषि के विकास का चरम लक्ष्य खाद्य सुरक्षा को बढ़ावा देना है। इसीलिए कृषि को ज़्यादा महत्व दिया जाना चाहिए, क्योंकि कृषि जो है यही हमारे जीवन का आधार है। क्या आप जानते हैं खाद्य सुरक्षा तभी बनी रहती है जब उसी व्यक्तियों को क्रियाशील और स्वच्छ जीवन जीने के लिए आहार की आवश्यकता और प्राथमिकता के आधार पर हर समय पर्याप्त, सुरक्षित और पौष्टिक खाद्य पदार्थ की जो है सुविधा उपलब्ध हो। आगे लिखा है कि कृषि का विकास विश्व के विभिन्न भागों में विभिन्न गतियों से हुआ है। अधिक जनसंख्या वाले विकासशील देशों अधिकतर गहन कृषि करते हैं, जैसे भारत है, जहाँ छोटी जोत, छोटी जोत मतलब छोटे छोटे खेतों के आकार, ठीक है।
तो जहाँ छोटी जोतों पर सामान्यतः जीविकोपार्जन के लिए फसलें उगाई जाती हैं। बड़ी जोतें वाणिज्यिक कृषि के लिए अधिक उपयुक्त होती हैं, जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, तो यहाँ पर वाणिज्यिक कृषि की जाती है। आओ हम दो फर्मों, एक भारत और एक संयुक्त राज्य अमेरिका के जो है फर्मों का अध्ययन करते हैं, मतलब कि कृषि क्षेत्र का अध्ययन करते हैं। भारत में कृषि क्षेत्र कैसा होता है और अमेरिका में कैसा होता है, इसी को देखना है। तो हमारे यहाँ खेत जोतने के लिए किसान बैलों का उपयोग करते हैं, ट्रैक्टर का उपयोग करते हैं, छोटे छोटे यंत्रों का उपयोग करते हैं। तो लिखा है उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले में आदिलाबाद एक छोटा सा गांव है। एक कहानी बताई गई है। मुन्ना लाल इस गांव का एक छोटा सा किसान है जिसके पास लगभग एक पॉइंट पाँच एकड़ हेक्टेयर का एक फार्म है, मतलब खेत है। उसका आवास मुख्य गांव में है। वह अधिक उपज देने वाली बीजों को बाजार से वर्षों के एक जो है एकांत पर खरीदता है, मतलब पैसा देकर खरीदता है। उसकी भूमि उर्वर है और वह वर्ष में कम से कम दो फसलें सामान्य गेहूं और चावल दालें उगाता है। किसान अपने मित्रों बुजुर्गों के साथ साथ सरकारी कृषि अधिकारियों से कृषि कार्यों के संबंध में सलाह लेता है। वह अपने खेत की जुताई के लिए भाड़े पर ट्रैक्टर लेता है। यद्यपि उसके कुछ मित्र अभी भी बैलों से खेती को जोतने का परंपरागत विधि का उपयोग करते हैं। समीप के खेत में एक नलकूप है, मतलब कि जहाँ पे पानी निकाल के सिंचाई किया जाता है, जिससे वह अपने जो है खेतों की सिंचाई के लिए भाड़े पर लेता है। मुन्नालाल के पास दो भैंस और कुछ मुर्गियां भी हैं। वह निकट के शहर में स्थित सहकारी भंडार में दूध बेचता है। वह वहां एक जो है सदस्य है। सहकारी समिति उसके जानवरों के लिए चारे के प्रकार, पशुधन के स्वास्थ्य के सुरक्षात्मक उपायों और कृत्रिम गर्भाधान के संबंध में सलाह देती है। कृषि के विविध कार्यों में परिवार के सभी सदस्य उसकी सहायता करते हैं। कभी कभी वह जो है बैंक और कृषि जो है सहकारी समिति से बीजों की उच्च उपज वाली किस्मों और औजारों को खरीदने के लिए ऋण भी लेता है। तो ये हमारे किसानों का एक आम जीवन है, उसी को बताया गया है। वह अपने उत्पाद को निकट के शहर में स्थित मंडी में बेचता है। अधिकांश किसानों के पास भंडार सुविधाओं की कमी होती है, इसलिए वह बाजार के अनुकूल न होने पर भी अपने उत्पादों को बेचने के लिए विवश होते हैं। हाल के वर्षों में सरकार ने भंडार की सुविधाओं के विकास के लिए कुछ कदम उठाए हैं। तो भारत खेत इसी तरह के होते हैं, आप देख सकते हैं। ठीक है, बिल्कुल आपके गांव जैसा है। अब पहुंचते हैं अमेरिका। तो अमेरिका में जो खेती होती है वो कैसे होती है, देखो बड़े बड़े खेतों के फर्म हैं, वहाँ बड़े बड़े खेतों के फर्म हैं और वहाँ पर सौ सौ बीघा के खेत हैं। और खेती जब होती है बड़ी बड़ी मशीनों से होती है। लिखा है संयुक्त राज्य अमेरिका में एक फर्म एक फार्म का औसत आकार भारतीय फार्म की तुलना में बहुत बड़ा होता है। संयुक्त राज्य अमेरिका में एक प्रारूपिक फार्म का आकार दो सौ पचास हेक्टेयर होता है। किसान सामान्यतः फार्म में रहता है, वहीं पर घर बना के रहता है। मक्का, सोयाबीन, गेहूं, चुकंदर यहाँ उगाए जाने वाला मुख्य महत्वपूर्ण फसल है। संयुक्त राज्य अमेरिका के मध्य पश्चिम में स्थित आयोवा राज्य के एक किसान जो होरन के पास तीन सौ एकड़ भूमि है, वह अपने खेत में मक्का तब उगाता है जब वह आस्वस्त हो जाता है कि मृदा और जल संसाधन इस फसल की आवश्यकता को पूरा करने कर देंगे। मतलब वो पहले आश्वस्त हो जाता है कि हमारे पास सब कुछ है कि नहीं है। फसल को नुकसान पहुंचाने वाले जो है जो पीकड़ होते हैं, मतलब कीटनाशक होते हैं, उन उनको नियंत्रित करने के लिए पर्याप्त उपाय किया गया। तो उनके यहाँ छिड़काव हवाई जहाज से होता है, हेलीकॉप्टर से होता है। हेलीकॉप्टर से दवाओं का छिड़काव होता है फसलों पर, क्योंकि जो है वो फसलें जो है क्या हैं, बड़े लंबे लंबे खेत हैं, और हमारे यहाँ आप समझ सकते हैं। ठीक है, समय समय पर वह मृदा के नमूनों को मृदा परीक्षण प्रयोगशाला में जांच के लिए भेजता है। हमारे यहाँ कभी किसान मिट्टी का नमूना जांच के लिए कहीं भेजता है? बिल्कुल नहीं भेजता है। और उसमें पर्याप्त पोषक है या नहीं, ये परिणाम जो होरन को वैज्ञानिक उर्वरक कार्यक्रम की योजना बनाने की मदद करते हैं, उसका उप कंप्यूटर उपग्रह से जुड़ा हुआ है। वह उसे उसके खेत की जो है यथार्थ तस्वीर देता है। वह रासायनिक उर्वरकों और पीकड़नाशकों का आवश्यकता अनुसार प्रयोग करने में उसकी मदद करता है। वह ट्रैक्टरों, बीज बोने वाली मशीनों, हमारे यहाँ बीज हाथ से बोया जाता है तो हम मशीनों से बोया जाता है। ठीक है, समतलक संयुक्त जो है संयुक्त हार्वेस्टर थ्रेसर का उपयोग कृषि संबंधी विभिन्न सक्रियाओं में करता है। अनाज स्वचालित अन्न भंडार में संचित किए जाते हैं अथवा बाजार अभिकरणों, मार्केट एजेंसियों में भेजे जाते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में किसान एक व्यवसायी की तरह का काम करता है, ना कि एक खेतिहर किसान की तरह। तो दोनों में अंतर है, भारत में भी और अमेरिका में, वही यहाँ पर बताया गया है। ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन है कि उद्यान कृषि का क्या अर्थ होता है, तो उद्यान कृषि का अर्थ होता है फलों और सब्जियों का उगाना। सुनहरा रेशा किसे कहते हैं, तो पटसन को कहते हैं। ठीक है, कॉफी का प्रमुख उत्पादक कौन है, तो ब्राजील है। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चन आप यहाँ से आपको अच्छे से हल हो जाएंगे।